कल अम जो exercise किये थे, exercise number 1G, 1G में अम सिखे थे थे थे, filler rod को ले तरकर कैसे fusion welding करेंगे, बिना filler rod से कैसे fusion welding करेंगे, ठीक है, उस exercise से आपको एक satisfaction वहा होगा, blow pipe को कैसे पकड़ेंगे, कैसे filler rod देंगे, किस angle से पकड़ने से सही होगा, flint बैसे, मतलब inner ball और बैसनली की बीच में कितनी दूरी पे राखेंगे, यह सब आपी clear हुआ होगा, तो इसी को लेख देखते हुए, हम अभी जाएंगे, exercise number 2, row में क्या है, 2G, open square butt joint और inner shape in domain position और with flat position बैसे, यह और उसकी बीच में बहुत फरक है, वह बंदे अपकी हाथ को steady करने में सिखे थे, अभी क्या हो गया, जोड बनाना, यहां मिखा आया, open square butt joint, जोड बनाना और उसमें बहुत अंतर है, अभी जोड कैसे बनाएंगे, तो butt joint कैसे बनाया जाएगा, उसके लिए क्या क्या चाहिए हम, ठीने, पहले आपको चाहिए, drawing की साबसे, जो drawing आपको दिखाए दे रहा है, इसकी साबसे आपको raw material लेना पड़ेगा, 102, 3 mm की गोठाई में, 50 mm चबडाई में, दो पीस चाहिए हमको, MS का है, mild steel, आपकी exercise भी कोई बता रहा है, mild steel sheet में करना होगा, तो mild steel की raw material लेनेंगे, और उसकी साथ आपको CCMS filler rod चाहिए, copper coated mild steel filler rod, diameter उसका है, all point लेने, तो इसमें, आपको अभी job तयार करेंगे, job करने की पिले, जो भी चाहिए, आपको जो भी करना है, वो सब बोल देता हूँ, पिले drawing की साबसे, आपको कटेंगे, कटेंगे मतलब इदर हम sharing machine की द्वारा काट देंगे, क्योंकि हमारी material की thickness है, 3 mm है, तो 3 mm आराम से sharing machine से कट जाएगा, जब sharing machine नहीं है, तब हम सिसल की द्वारा भी काट सकते, ठीक है, पहला काम हम काट लेंगे, किसी साथ से काटेंगे, हमको चाहिए 102, 3 और 50 की साइस की piece को काट कर रखेंगे, दो piece, ठीक है, ये cutting ओने की बार, हमारा दो number की sequence क्या आएगा, जिस जगा में आमको building होना है, उस जगा को हलका सा file करना, तो मैंने पहले भी बोल चुपा हूँ, आपको, दो time पे आपको file करना पड़ेगा, एक है building करने की payment, और एक है building करने की बार, तो अभी आमको file कैसे करना कहां करना, यहां पर जो plate आपको दिखाई दे रहे है, इस जगा में weld हुआ, तो जिस जगा में weld हुआ, हलका सा surface को हम file कर देंगे, आमको welding सही तरह से आजाए, ठीक है, अभी हम file कर देंगे, सक्तर्ड अमको क्या करना है, इस आपक जय जय चो यह सब इसमें नहीं है, तो अबको краa की ज़रुर्द नहीं पड़े गा, इस जला करना पड़े करना पड़े है उस जगा में, हमको ओर भी काम करना पड़ों करना पड़ता है, तो इतना में हम अभी plan set up को चला जाएँ, plan set up की पहले हम को क्या करना पड़ेगा, apron चृवर्ण ग्लाउस जितनी ही सेथिग की चीज है और जो भी टूल्स लगेगा उसको भी लेकर चला जाना खुने अब करेंगे। प्लांड सेट करेंगे। जैसे हम ऑक्सिजन शिलिदर को को लेंगे, असेफिलेंस को कौलेंगे। पानी बल्टी में पानी बरा उभा है नहीं देखेंगे। फिर सिलिंडर कुलनी की बात आमको काम करने के लिए कितनी प्रेशर चाहिए। उसको सेट करेंगे ऑक्सिजन का दोफ और ऑर असेटेलियन का पॉइंक आए। इससे दोने की बार आम अभी वर्केबिल पे आजाएगी वर्केबिल पे आने की बार हमको क्या करना जो जॉट को हम फाइल करकर रखे हैं उसी जॉट को हम इदर कुछ काम करना पड़ता है क्यूंगी यहाँ पर आपको बीğिस में दिखाए दे रहे हैं कुछ गया दिया गया है उसको हम क्या बोलते हैं गया वर्केबिल भोलते हैं असी साथ से producto इस डॉट पर ओडी को ना दो ऊकाम यहतनल लेकसी सब एप बोली हुआ है दो वर्कीस को इस alignment में, इस alignment मतलब job drawing पे जैसे दिखाए दे रहा है, ऐसे आम रख कर tacking करना पड़ेगा, क्यूंकि जैसे आम रखे हैं, ऐसे welding ओने तक आमको उस alignment में दाना जरूरी है, तो alignment में दाना जरूरी है मतलब आम कुछ काम करना पड़ेगा, तो उसी जो alignment रखने वाली काम को बोला जाता है, tacking, T-A-C-K-I-N-G, okay, tacking करेंगे, कैसे tacking किया जाएगा, पहला इस edge पे एक tacking, मतलब इस दोनों को बीच में यहां पर एक tacking किया जाएगा, उसकी बार, यहां से लेकल कर 25 mm पर एक tacking किया जाएगा, फिर last end पर एक tacking किया ज होगी, आप tacking साथ कर देंगे, तो कितनी gap रखेंगे, उसका भी तो कुछ standard होगा, क्या standard है, 1.2 से 2 mm, आपका diameter of filler rod कितना है, 1.2 है, इसी को ही सीधा, यह जो job आपको दिया जाएगा, आप work table में, ऐसे रख देंगे, इसकी बीच में, आपकी filler rod को ऐसे gap आना जैसे देख कर चेक कर रहे हैं, तो उसकी बाद हम इसको tacking करेंगे, 1.2 तो अलरी है, आपके हाद में, इसको लेकर कर बीच में root gap दे रहे हैं, उसकी बाद tacking करेंगे, तीम जगा में tacking करेंगे, तो tacking करने के लिए क्या flame, जो flame हम कल welding किये थे, neutral flame, उसी flame की द्वारा ही यहाँ पर tacking होग Okay, so tacking हो गया, neutral flame की द्वारा, tacking हो नी की बाद, आम जैसे कल बात कर रहे थे, leftward technique की द्वारा हम वेल्डिंग शुरू करेंगे, तो blocker की angle की राएगा, 7-70 degree राएगा, fingerprint की angle की राएगा, 30-40 degree राएगा, देखर कर हम शुरुवात करेंगे, फिर अमारी welding जब complete होगा, मतलब welding चालो हुआ, यहां से अपकी welding तब आ गया, तो end ओनी की समाई, ओनी की बात आमको क्या क्या देखना है, एक एक हैं आपकी end की जगा, crater, तो यह आमको reduce करना है, welding करने की समाई ही, तो उसको कैसे reduce करेंगे, कल भी मैंने आपको सिखा था, कैसे reduce करेंगे, फिर भी आज भी हम देखेंगे, ओर reduce करना है, welding करने की समय पर ही, करने की बात, हम जॉब को वार्टेबल से, टॉंग्स की द्वारा हटाएंगे, हटा करका wire brush देंगे, wire brush देने की बात, हमको यहां एक चीज देखने की लिए मिलेगा, जो जॉब की पीछे तरफ, penetration आया होगा, वो कहां से आया जो रूट गयाग अपने दिये थे, वो रूट गयाग की द्वारा इतनी deep तक वो गला है, बोलकर दिकाई देगा, वो है, इसमें नहीं, बीना penetration में आपको square butt joint करेंगे, वो इतनी मजबूत नहीं राएगा, तो penetration आपको जरूर राना चाहिए, तो उसी को हम कैसे लाएंगे penetration, सही तरह से घुलाएंगे कैसे, ये सब हम दिखेंगे अभी building table के, ठीक है, ये हम पल जैसे flame setting करने की समाई, वर्टेवी की उपर top को इस प्रकार रगे थे, ऐसे ही धी रखेंगे, रख कर आसपलेंग नौन को पेले कोलेंगे, तो आसपलेंग नौन को को पोला, तो आसप अमारी पिस्ती द्वारा, पिस्ती द्वारा अपलब sparklight की द्वारा आम flame को ignite करेंगे, तो flame को ignite करेंगे, ignite हो गया flame, अभी ऐसे flame आ रहा है, अभी आमको oxygen नौन को कोलना पड़ेगा, oxygen तोड़ा सा धीरे धीरे कोलेंगे, ठीक है, देखिए flame change हो रहा है, जैसे हम का रखेंग अब ऐसे ही हम flame अभी set की है, तो neutral flame बंग दिया है अभी, तो हम जैसे बता रहा था, बोर्ड पे, हमको पहले क्या करना है, जो table पे रखा हुआ, अपकी weld piece को, work piece को, पहले root gap दे करकर हम set करेंगे, तो root gap कितनी देना पड़ेगा, 1.2 mm से 2 mm तक दे सकते हैं, मैंने अभी दे यह approximately filler rod की size की साथ, तो अभी हम tacking करेंगे, कैसे tacking होता है देखिए, तो पहले दोनों edge की बीच में, गरम को दिखाएंगे, flame को दिखाएंगे, flame को दिखाने की बार, जब वो गलेगा, मतलब solid से liquid state पहुंचेगा, तब हम हलका सा filler rod देंगे, दोनों की बीच में, तो यह अ आपवा था, ऐसे मेरे को alignment चाहिए, तो उस alignment के लिए मेरे को tacking करना ज़रूर ही है, तो अभी मैं क्या कर रहा हूँ, जैसे मैंने बोला 25 mm पे tacking चाहिए, ऐसे ही मैं tacking करूँगा, देखिए, वो दीरे से लाल color को change आ रहे है, उसकी बाद दीरे-दीरे क्या होगा, solid से liquid बन देंगे, फिर इस तरफ, अच्छली बीच में ही आपको दिखाना पड़ेगा फ्लेम को, दोनों की बीच में, दोनों प्लेट की बीच में, तब दोनों समान ओकर बलेगा, ठीक है, अभी हम दोनों को जोड़ दिये, फिर आमारा और एक edge मतलब बचा हुआ है, उसको भी हम क करेंगे, देखिए अभी आप लोग का जो size अमने रखे थे, अभी जुग गिया है हलका सा, मतलब चोटा बन गिया है, तो इस कार्म के लिए ही, अमको जो size चाहिए 1.2 से हलका सा बड़ा ही रखना पड़ेगा, तब हमको समान तरीका से penetration निकलेगा, ठीक है, अभी मेरा tracking clear, ओके, अभी जैसे मैंने बोला आप लोग को, रूड़ गया समान नहीं होने से, आपको penetration निकलने में मुश्किल होगा, अभी कैसे अभी penetration निकलेगा, हलका सा तो जुग गिया है, आप ऐसे सोचे लिए तो, हमको क्या करना पड़ेगा, इसका एक नाम होता है, divergence allowance बोलकर, जैसे अभी है, हलका सा ज्यादा है एक साइड पे, हलका सा कम है एक साइड पे, तो जिस साइड पे अभी ज्यादा है, उस साइड से हम शुरुआत करेंगे, तब क्या होगा, जो जुका हुआ साइड ऐसे राएगा, मान लीजे हम जुका हुआ साइड से ही शुर करेंगे देखिए पेनेट्रेशन आमको लाना है तो लाने के लिए कैसे कर रहा हूं देखिए कि अभी तक गला नहीं है गलेगा हलका सा समय लेगा बीच में आपको देखना पड़ेगा फ्लेम चेंज हो रहे है क्या वह अम सभी टाइम तोड़ा सा देखना है क्योंकि जब फ्लेम चेंज हो जाएगा अमारी मेटल की गून जितनी भी है वो भी चेंज हो जाएगा वो दिकत करेगा अभी दिकत नहीं होने से भी बात में दिकत करना शुरू हो जाए देखे मेरा अभी सॉलेट से लिक्विड बन गिया है मैंने दीरे दीरे फिलर रोड देना शुरू करेंगा देखे रहे हैंके ऐसे गल रहे हैं दीकि फूरा मतला सॉलेट से लिक्विड हो रहा है रिटीरर भी पीड रहा है आपकी फिलर रोड भी भी लिक्विड हो रहा है समान फीड देंगे समान वेल में की समय समान देंगे तो अपकी वेल्ड वीड की अपिरंस बढ़िया लगेगा कि अपकी नगी करते हैं कि अपकी के देंगे फिलर्वाट साइस चोटा हो गया था फिर शुरुवाद करने की समय आम कहां रुखे थे फिर कहां शुरुवाद कर रहा है जैसे दूसरी आकरतर देखेगा ना उनको दिखाई नहीं देना चाहिए उस हिसाब से आम वेल्डिंग को चालू करेंगे वो भी एक स्किल है मैं दिखाऊँगा मैंने कहां रुखा है वो दिखाई नहीं देगा आप रुखे देखे इस जगह में लास्ट में मैंने क्या क्या आप लोग देखा होंगे पिलर रोड की उपरी फ्लेम का पूरा कॉंसेंट्रेशन जारा जैसे मैंने किया इसलिए करना है मैंने फिछले जोग पे भी बोला क्रैक्टर बड़ा साइज नहीं हो ना कोई एक डिखेक्ट है उसका हम पेसे भी कम करना हमारी काम है तो इसी कारन के लिए लास्ट मुमेंट में आपकी गरम आपकी जाने की जगा नहीं है उसे जागा में हलका सा फ्लेम की गरम को क्या करेंगे और एघ्टलat की ऊपर ले लेँगे तब क्या होगा इसे गहिए आपकी बेस मेटल तोड़ा सा कम देंगे टील हैंडिद थी एक है्ट है फिल्सकंट कीनी की पार सब्सक्ष्कश कृतरिम को बंध यू फिर ब्लोपाइक को टांग देंगे जिस एंगर पे अभी हम क्या करेंगे मतलब गरम है जो उसको टॉंग्स की द्वारा पकड़ेंगे टॉंग्स से पकड़कर क्या करेंगे वायर ब्रस से साफ करेंगे साफ करकर फिर देखेंगे अमारा क्या क्या हुआ है सफेज वाला चस्मा अभी देखिए अपकी बीड की अपिरन्स कैसे हैं कितनी आपकी विपल्स फॉर्मेशन पास पास आया है यह आपकी उपर निर्वत करता है कैसे आपने फीड देंगे उस हिसाब से वो निर्वत करेगा ठीक है आप अभी वेल्ड बीड को देख लिया आपकी पेनिट्रेशन को देखेंगे देखिए शुरू से लेकर कर लास्ट तक मेरा पेनिट्रेशन आया हुआ है आपकी वेल्डिंग कितनी बजबूत है इससे हम पता कर सकते हैं ठीक है